उधर आगामी चुनाव नजदीक है और कांग्रेस का कुनबा भी लगातार बढ़ता जा रहा है। इसी को लेकर हमारी संवाददाता प्रियंका राय ने पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र हुड्डा से खास बातचीत की। क्या कुछ कहना है उनका, चलिए आपको सुनवाते हैं।
हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा। सर, जिस तरीके से लगातार कांग्रेस में नई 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 ज्वाइनिंग हो रही है, कांग्रेस तमाम दावे भी कर रही है, चुनाव है सामने, तो हरियाणा के दृष्टिकोण से फिलहाल aadampur चुनाव को लेकर कांग्रेस कहाँ खड़ी है?
कांग्रेस मजबूत है और कांग्रेस पार्टी की जीत होगी, क्योंकि aadampur कांग्रेस पार्टी का ही गढ़ रहा है, कांग्रेस पार्टी जीतेगी।
सर, जिस तरीके से लगातार कुलदीप बिश्नोई भी ये दावा कर रहे हैं और साथ ही साथ जिस तरीके से आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल वहां पहुंचते हैं और कहते हैं कि मैं हरियाणा का बेटा हूं, इन तमाम मुद्दों को लेकर कहीं ना कहीं क्या लगता है कि टक्कर किसके साथ देखने मिलेगी?
वहाँ, वहाँ जो है, जो कांग्रेस पार्टी के प्रति है लोगों का, लोग चाहते हैं कांग्रेस पार्टी के जिताए।
सर, राहुल गांधी को अध्यक्ष बनाने को लेकर तमाम हरियाणा में भी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली, सर्वसम्मति से एक प्रस्ताव भी पारित हुआ, लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं ये कयास लगाया जा रहा है कि इस बार अध्यक्ष गांधी परिवार के बाहर का होगा।
देखिए, तो राहुल, जो हमारे जो डेलीगेट्स थे हरियाणा के, सबने प्रस्ताव पास किया है और राहुल गांधी को आग्रह किया है वो अपना नामांकन भरें।
सर, आज सुबह आपकी सोनिया गांधी से मुलाकात हुई, तो किन मुद्दों पर मुलाकात हुई?
शिष्टाचार के नाते।
सर, एक आखिरी सवाल कि एसवाईएल का मुद्दा कहीं ना कहीं अभी भी काफ़ी ज़्यादा तूल पकड़ता हुआ दिख रहा है और पंजाब इसको लेकर ये स्टैंड ले रहा है कि पानी नहीं है उनके पास, लेकिन मुख्यमंत्री कहते हैं कि उनके पास सोल्यूशन है अरविंद केजरीवाल, और वो सोल्यूशन अगर प्रधानमंत्री पूछे तो बता देंगे।
क्यों पब्लिक में क्यों नहीं बताते? अभी बताएं, सॉल्यूशन है तो बताएं तो सही। बाकी जहाँ तक एस वाई एल का सवाल है, वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला फाइनलिटी अटेन कर चुका है। अब तो हरियाणा सरकार को कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करना चाहिए।
तो जिस तरीके से लगातार भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि कांग्रेस अभी भी चाहती है कि अध्यक्ष राहुल गांधी बने और उनके जवाब को लेकर भी कांग्रेस इंतजार कर रही है। नई दिल्ली से कैमरा पर्सन रिंकू के साथ प्रियंका राय, khabar fast.